नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर एक बहुत ही प्रसिद्ध दवा का रिव्यू करेंगे। आप लोग पहले से ही टीवी पर इसका प्रचार देखते आए हैं। हम बात कर रहे हैं mankind का बहुत ही प्रसिद्ध ब्रांड revital h capsule के बारे में। आज के वीडियो में जानने को मिलेगा कि revital h काम कैसे करता है, इसका मूल्य क्या है, कब और कैसे कौन-कौन इसको ले सकता है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं और लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी हैं, सब आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। Revital h capsule आपको एक सौ दस रुपये में मिल जाएंगे। अब हम बात करेंगे इसको लेना कैसे है। नॉर्मली आप हर दिन एक कैप्सूल ले सकते हैं। खाने के बाद आपको ये कैप्सूल लेना है। पानी या दूध किसी के साथ आप इसको ले सकते हैं। खास बात आपको दोस्तों ध्यान देना है, आप इसे कंटिन्यू यूज करते हैं तो मैक्सिमम तीन महीना ही इसे यूज करना है। ऐसा कंपनी खुद बोलती है। तीन महीने के बाद आपको पंद्रह दिनों का गैप लेना है या रेस्ट लेना है। अब हम बात करेंगे revital h capsule की क्वालिटी और इसमें क्या-क्या शामिल है। इसमें दस तरह के विटामिन, नौ तरह के मिनरल। दोस्तों अगर विटामिन की बात करें तो इसमें शामिल है vitamin A, B one, B two, B three, B six, B twelve, C और ई और फोलिक एसिड। जैसा कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है कौन-कौन से विटामिन और मिनरल हैं जो इसमें ऐड किए गए हैं। हमारे शरीर को पर्याप्त मात्रा में विटामिन और मिनरल चाहिए होता है। अगर वे डाइट पर ना मिलें तो हमको ज़रूरत पड़ती है सप्लीमेंट की। Revital h capsule में दोस्तों ज़्यादा कैलोरी, फैट और कार्बोहाइड्रेट शामिल नहीं है, जो बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों अब हम आते हैं इसके फ़ायदे के ऊपर। इसको लेने से क्या-क्या फ़ायदा देखने को मिलेंगे। यह शरीर को ताकतवर बनाता है, स्फूर्तिवान बनाता है। पूरा दिन आप अपने आप को फ्रेश महसूस करेंगे, हर काम करने में मन लगेगा, दिमाग को फ्रेश करता है, मेंटल अलर्टनेस बढ़ाता है, जिससे आप स्ट्रेस फ्री रहते हैं। आपको पर्याप्त नींद भी आएगी। अगर आपको नींद न आने की समस्या है तो भी ये आपके लिए फ़ायदेमंद होने वाला है। शरीर के जो पोषक तत्व की ज़रूरत होती है उसको revitalh पूरा कर लेता है। शरीर को जो पोषक तत्व की ज़रूरत होती है उसको revitalh पूरा कर लेता है और भूख को बढ़ाने का यह काम करता है। शरीर के immunity system को भी मजबूत करता है। स्किन से संबंधित जो फ़ायदे हैं वो भी देखने को मिलता है। विटामिन बी काम करता है और इसमें विटामिन बी ट्वेल्व भी ऐड है, जिससे कि वो कमी की पूर्ति हो जाती है। Revital एच एक कंप्लीट हेल्थ के लिए बनाई गई है। बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो दोस्तों इस पर स्पेशली लिखा हुआ है कि आपको ओवरडोज नहीं होना है। अगर आप ओवरडोज हो गए तो गैस की समस्या, सिर दर्द, हार्ट रेट बढ़ने की समस्या देखने को मिल सकती है। अगर हार्ट रेट बढ़ती है तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। वैसे दोस्तों, आप जब शुरू में इसको यूज करेंगे तो सिर दर्द वगैरह महसूस होगा, बाद में कंडीशन अपने आप नॉर्मल हो जाएगी। किसी किसी को दस्त लगने की समस्या शुरुआत में हो सकती है। दोस्तों, ये थे साइड इफ़ेक्ट जो इसको लेने से देखने को मिलते हैं। आपको Revital h capsule की सब तरह की जानकारी मिल गई होगी। बेसिकली जो विटामिन और पोषक पदार्थ हमें अपने खाने से नहीं मिल पाते हैं, उन्हें यह सप्लीमेंट पूर्ति करते हैं। हमें सही और पर्याप्त मात्रा में इसका इस्तेमाल करना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा कभी भी आप इसका इस्तेमाल मत करें और इन सप्लीमेंट को सालों साल तक नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।